हेलो फ्रेंड्स, railway NTPC के केस के रिगार्डिंग फ्रेंड्स बहुत बड़ी अपडेट बाहर निकल के आ रही है। फ्रेंड्स, जो आपका केस किया गया था ntpc cbt 1 के रिजल्ट के रिगार्डिंग, उसका हियरिंग का डेट आ चुका है, उसकी सुनवाई की तिथि आ चुकी है। तो देखिए, ये ऑफिशियल वेबसाइट है सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल का, और यहाँ पे जब इसको स्क्रॉल करते हुए आप नीचे आते हैं फ्रेंड्स, तो यहाँ पे यदि आप गौर करते हैं तो सिलेक्ट केस टाइप आता है और दूसरा नंबर पर केस नंबर आता है और तीसरी स्थिति में इंटर केस ईयर आता है। तो यहाँ पे जैसे ही आप सर्च करते हैं फ्रेंड्स, तो सर्च करने के बाद देखिए आपका जो आ, केस हुआ था किसके द्वारा, तो संदीप कुमार एंड अदर्स के द्वारा, किसके खिलाफ, तो रेलवे भवन एंड अदर्स के खिलाफ। तो देखिए, और ये जो डेट ऑफ फिलिंग है 21 अप्रैल को, यहाँ पे केस टाइप है आपका, ये डायरी नंबर है और केस नंबर है। तो जैसे ही फ्रेंड्स इसको आप मोर डिटेल पे क्लिक करते हैं तो केस का पूरा का पूरा डिटेल आपके सामने खुल करके आ जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये पूरा का पूरा डिटेल जो है वो आपके सामने खुल के आ जाता है। आप दिखाते हैं कि ये केस के अंदर जो है वो क्या आ, है और आपका जो है वो ntpc cbt 2 के एग्जाम के जो शेड्यूल आ चुके हैं नाइन्थ ऑफ मई और टेंथ ऑफ मई के, उसमें कोई इफेक्ट पड़ने वाला है या फिर जो अगले लेवल 2 और लेवल 3 लेवल 5 का जो जारी होगा फ्रेंड्स आपका डेट, उस पर कोई प्रभाव पड़ेगा या फिर नहीं। तो देखिए, ये फिलिंग डेट कब हुआ था, 21 अप्रैल को, और केस नंबर यहाँ पे मिल चुका है। स्टेटस यहाँ पे देखिए तो पेंडिंग है फ्रेंड्स, और इसका फर्स्ट हियरिंग का डेट यानी पहली सुनवाई की तिथि जो है वो आपका 27 अप्रैल को रखा गया है, यानी फ्रेंड्स आपका कल रखा गया है। और देख सकते हैं कि ये पिटिशनर कौन-कौन से, मतलब कौन-कौन से ये याचिका दायर किए थे, तो संदीप कुमार थे, दीपक सिंह थे और किरण, अ, किरण नाम की कोई थी। उसके बाद यहाँ पे देखिए बताया गया है कि पिटिशनर एड्रेस, तो इनका एड्रेस भी दिया गया है, विलेज बालुआ, पोस्ट मोलुआ, वेस्ट चंपारण, बिहार से ये किए थे। और पिटिशनर एडवोकेट यानी कि ये जो संदीप कुमार और इनके साथ जो भी अदर्स हैं, इनके वकील कौन है, तो सुजीत नोटवाल हैं। और फ्रेंड्स यहाँ रिस्पोंडेंट की बात करें तो रिस्पोंडेंट की में आप देख सकते हैं किसके खिलाफ किया गया है, तो railway Bhavan, rail recruitment board, railway और बाकी सारे बोर्ड का यहाँ पे मेंशन किया गया है। और एड्रेस की बात करें फ्रेंड्स सारे बोर्ड का, तो एड्रेस यहाँ पे आपको दे दिया गया है कि रेल भवन, रायसीना रोड, न्यू दिल्ली, इसका जो है वो एड्रेस है। और यहाँ पे कोर्ट फी भी दिया गया है फ्रेंड्स। बाकी जो डिटेल देखें तो यहाँ पे यहाँ पे रेफरेंस केस डिटेल है, जो कि डायरी नंबर यहाँ पे दिया गया है, केस नंबर दिया गया है। और केस is defect free, मतलब अभी केस में किसी प्रकार का इशू नहीं है। आ, केस का जो है वो पूर्ण रूप से कल सुनवाई होगा। और हालांकि फ्रेंड्स इसमें रेलवे चाहे तो पेंडिंग भी डाल सकती है, कल नहीं रेलवे भाग ले सकती है, और बाद में भविष्य में जा करके वो जब सी बी टी 2 का आपका एग्जाम हो जाएगा तब आकर के वो बाद में भाग ले सकती है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे और सारे डिटेल जो है वो आपको नहीं दिए गए हैं, ना तो आपका रेलवे का जो आपका वकील है उसके बारे में भी कोई डिटेल नहीं है। तो केवल और केवल जो है वो संदीप कुमार जी से रिलेटेड सारा डिटेल आपको दिया गया है। रेलवे बोर्ड की तरफ से उनका वकील कौन होगा ये डिटेल आपको अभी नहीं दिया गया है। तो ये सारे डिटेल जो है कल आपको मिल जाएगा जब इसका सुनवाई किया जाएगा। तो फ्रेंड्स क्या इसका जो प्रभाव है वो railway ntpc cbt 2 के एग्जाम पे पड़ेगा, जो कि आपका नाइन्थ ऑफ मई और टेंथ ऑफ मई को होने वाला है, और आपका जो बात के शेड्यूल जारी होने वाले हैं उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो फ्रेंड्स देखिए मैं क्लियरली आपको बता देता हूँ कि इसका जो court case है उसका कोई भी प्रभाव जो है वो आपका ntpc cbt टू के एग्जाम पे नहीं पड़ने वाला है फ्रेंड्स, क्योंकि देखिए ये सत्ताईस अप्रैल यानी कल के डेट में आपका जो है वो इसका कोर्ट का सुनवाई, इस केस का सुनवाई होगा। तो फ्रेंड्स ये कल सुनवाई होगा और आपका तीस अप्रैल का जो है वो पूर्ण रूप से जारी कर दिया जाएगा आपका सिटी इंटीमेशन। तो देखिए कोई गारंटी नहीं है, कल बाई चांस अगर रेलवे इसके अंदर भाग नहीं लेता है और पोस्टपोन कर देता है तो इस केस का मतलब कल के लिए कोई नहीं रह जाएगा। और बाद में आपका जो है वो देखिए नाइन्थ ऑफ मई और टेंथ ऑफ मई का तो आपका एग्जाम हो ही जाने वाला है। तो बाद में ये पंद्रह दिन तीस दिन कर का जो है वो भाग अपना पोस्टपोन करते रहेंगे और जब तक कि आपका एग्जाम हो जाएगा। तो देखिए मैं क्लियरली आपको बता देता हूं कि आपका एग्जाम के ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला है। आपका एग्जाम जो है वो नाइन्थ मई और टेंथ मई को हो जाने वाला है। अब बात करते हैं कि आपका सी बी टी टू का जो लेवल टू है और लेवल थ्री और लेवल फाइव का एग्जाम कब होगा। तो फ्रेंड्स आप मैक्सिमम चांस रखिए कि बीस मई के बाद जो है वो आपका एग्जाम जो है वो कंडक्ट करा लिया जाएगा। हालांकि सारे लेवल का ये एग्जाम जो है वो मई के अंदर नहीं हो पाएगा फ्रेंड्स, तो आप ज़्यादा चांस रखते हैं, रख सकते हैं कि लेवल टू का जो एग्जाम है और लेवल थ्री का एग्जाम वो जून के अंदर कंडक्ट कराया जाएगा। क्योंकि देखिए सारे जोन की कटअप की बात करें तो लेवल टू का और लेवल थ्री का कटअप जो है वो लेवल फाइव और लेवल सिक्स के मुकाबले में लो रहा है। और इसके इसके कारण से फ्रेंड्स लेवल टू और लेवल थ्री के अंदर जो कैंडिडेट की संख्या है वो काफ़ी ज़्यादा है दूसरे लेवल के मुकाबले, लेवल सिक्स और लेवल फोर लेवल फाइव के मुकाबले। तो अगला आपका जो एग्जाम होगा फ्रेंड्स वो आप हंड्रेड परसेंट श्योर रहिए कि लेवल फाइव का आपका एग्जाम जो है वो होने वाला है। तो लेवल फाइव के लिए आप एकदम पूर्ण अपना जोर लगा दें फ्रेंड्स, क्योंकि इसका एग्जाम जो है वो मई महीने में आप श्योर मानिए कि हो जाएगा फ्रेंड्स। तो मई महीने में इसका एग्जाम हो जाने वाला है। आप अपने प्रिपरेशन को एक स्मूथ वे में लेकर चलिए और ढंग से तैयारी कीजिए और जो है वो एक सीट रेलवे का पक्का कर लीजिए। तो फ्रेंड्स यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इसे दोस्तों तक शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं अगले वीडियो और अगले अपडेट में। धन्यवाद दोस्तों।